कि यह हैं अमारा भविश्ट कि अरे विक्की यह लेना ही बड़ेगा करने दोना तुझे बॉलिंग करने दोना तुझे बॉलिंग आती है तुम्हें मैच्स मैंने सिखा यह ता अब तुम मुझे क्रिकेट सिखाओ लेकिन अभी नहीं सिखाव सिखाव अभी सिखाव अरे देखो तुम्हारे बेटे ने मेरे बेटी को लीचे गिरा दिया अरे अरे क्या हो गया पिकी लगा क्यों दिया देखें ना इसे बॉलिंग नहीं आती और कहती है ये बॉलिंग करेगी तो करने दो ना इसे बॉलिंग इस तरह तो हम हार ज तो उनके साथ थोड़ा एड़्जेस्ट नहीं कर सकते थोड़ी ना कोई बात हुई हर बार आप मुझे अज़ेस्ट करने के लिए कहते हैं अगर अज़ेस्ट करूंदा तो जीतूंगा कैसे तुमसे बात करनी है मानलो यह हथेली तुम्हारी जिंदगी है और यह तुम्हारे दोस्त क्लासमेट्स और रिष्ददान जितना तुम लाइफ में अड़ेस्ट करोगे उतने ही ज्यादा लोग तुम्हारे साथ होगे लेकिन तुम अगर उनको अपना खमण दिखाओगे और अपनी सोच उन पर लादोगे तो कोई तुम्हारे साथ नहीं रहेगा हमेशा खुद के बारे में सोचोगे तो थोड़ा खुछ रहोगे लेकिन अगर तुम दूसरों के बारे में भी सोचोगे तो ज्यादा खुछ रहोगे अब जाओ जिक्ताओगे गर्यकामसी पूरामसी पूरामसी ये कि यही प्रॉब्लम है हमेशा अज्जस्मंट का पार्ट पराते रहते हैं अज्जस करूंगा तो हारता रहूंगा चाहे वो मुझे जितना भी समझाए मैं लूजर नहीं बनूंगा खुद से एक वादा करता हूं आज के बाद अज्जस्मंट जो अच्छा लगेगा करूंगा जो नहीं अच्छा लगा नहीं करूंगा खुद की मर्जी का मालिक बनूंगा कि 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 कर दो दे कर दो और दो कर दो खो कर दोया है हमारे देश में आते हो, हमसे पंगाल लेते हो, हम तुम्हें नहीं सोड़ेंगे वी नॉट दो सम्थिंग सर, देन वाय दोइंग दे विदाउट सोप सर? उनको तो तुमसे जलन होगी ना? उनके देश में वो लोग टॉयलेट्स और कार्स होते हैं और तुम लोग AC रूम्स में बैट कर डॉलर्स कमा रहे हो, उनका फ्रस्टेट होना जायज है, तभी उन्होंने पीटा, अब एक काम करो, उन्हें सौरी बोलकर कॉंप्रमाइज कर लो अगर तुमने कॉंप्रमाइज नहीं किया और पुलिस में उनके कम्प्रेंड की, वो तुम्हें कोली से उड़ा देंगे और ख़बर पहल जाएगी कि कुछ NRIZ ने आत्मयत्या कर ली है, और ये खबर सुनकर तुम्हारे माबाप जीते जी मर जाएंगे, मेरी बात मानो और उनसे कॉंप्रमाइज कर लो, उसकी ज़रूत नहीं पड़ेगी, विक्की कोई रास्ता निकाल लेगा, लेकिन वो है कहाँ एई गाइज, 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 तुम्हें गेम खेल ला है, आज जाओ ये निशाणे पर। ये खेलने ये मानि आया है, फाइज कहना हاحई, तुम्हें फाइज कहना है, फाइज दो लोगों के भीच में होती एक आदमी दसकी दलाइगा, तु उसो फाइज हो रहेंगे, कर दो जो एक तो है यह वर ए वाग दो है, हुआ वागड्या करता है Are you crazy? Hey, hey, are you are you are you going back? Hey, what's this? Hey, hey, are you are you back? मुर्ड ट्रूं इंग और रहे है और जो इंग और रहे है? वाँ Oh yeah, it's safe. Just be that married man, I'm coming. Hey! पुछ से दूर हटो. I'm too sorry. कहते हैं कि आकल से शाने को मारो और चला की से ताकतवर को. लेकिन मेरा दोस्त कहता है कि ऐसा मारो कि याद आजाया पारो. Oh come on, where are you going guys? आजो लिमे अलो, come back! Hey, come here! Come back right now! Come on! Hey baby! Give me a minute. I'm sorry, मुझे माफ कर जाओ. What happened? तुमे इससे माफ ही क्यों मांग रहे हो? My girlfriend, namaste! Sorry, अब भी दुख रहे हैं? कोई बात नहीं नहीं, उन्हीं पाए हैं? Left laying then right laying then office coming. Oh, thank you. Hmm. You may also have a four-hour trip in Australia. अभी तक English बोलना नहीं सिखा? I tell correct office no. चुपकर, उसे तुझे जापान पूछा, तुन्हें चाइना बेज दिया? No, I tell correct. Tell. Angrazi, में शब्दों का ऐसा इस्तिमाल नहीं होता. I'm shocked. आई ये भी गलत. Oh-oh. Hi, friends! Hi! Hi! Hi, Swati. Good news, guys. हमारी शादी फिक्स हो गई है. अगले संडे, Catholic Church. Wow! Congratulations! अब एक बैचलर पार्टी चाहिए? Congrats, Swati. Thank you. Hey, hey, hey. माइंड़े हमालों का फोन है. मुच्र लडोगी? Good news, friends. माइंड गेम वालों को हमारा बनाया हुआ वीडियो गेम पसंद आ गया है. Yes! वो 50% पार्टीशिप के लिए राजी हो गए हैं और इंडिया में अपनी कंपनी भी लॉंच करेंगे. Yes! विकना चीवा, गोल्स, man. Come, buddy, man. बजगे. अगर कांट्रेक्ट नहीं मिलता, तो मेरा बाप मुझे इंडिया बुला लेता. और वहां तबेला संभालना पड़ता. तुम्हें पता भी है, तुम क्या कर रहे हो? हमारा साथ छोड़ दोगे, कॉंट्राइक भी पूरा नहीं करोगे. माइंड गेम्स कंपनी वाले क्या कहेंगे? स्वाती, इस काम से खुश नहीं है. वह बहुत अपसेट है. वह नहीं चाहती कि मैं जॉब छोड़ कर कोई बिजनस शुरू करूँ. मैं मजबूर. उसे कहा ही हमारा सपना है? मैंने उससे कहा. पर वो कहती है कि जॉब में सेक्योटी है, और बिजनस में रिस्क है. अब मैं क्या करूँ? ए, जो दिल कहता है वही कर. दूसरों को खुश करते रहोगे तो खुद कभी खुश नहीं रह पाऊगे. मैं समझता हूँ. पर स्वाती समझने को तयार नहीं. क्या बगवास है? क्या रहे, तू चाहता है कि हम यह कॉंट्रेक्ट छोड़कर वापस नौकरी करें? जो रूख के गुलाम शरम नहीं आदी हमें बीच रासने में छोड़ते हूँ. जादा नो बुडिंग. अरे छोड़िया, कल की आई लॉंडिया के लिए हमें लाज मार रहा है जो. जो बोलना है मुझसे बोलने, स्वाती को बीचना हूँ. अरे यह समझता है अपने अपको, यह जानता है कि इसके बगार अपना काम नहीं बनेगा, इसलिए तब भाव खा रहा है. आज इसको उस लड़की के लिए अपनी दोस्ती पैर ही नहीं रहे. साला. छोड़ यार मेरा भी मन मर गया है, चल. परफ्यूम अच्छी है, स्वाती नहीं सेलेक्ट कियोगी ऐसा नहीं है यार लडकों वाली नहीं नहीं यार, बाई यार पात तो सुन एप लीज यार, एक केरन तू तो समझे हैं, आम सौड़िया, हम करिंग वाट अभी उनसे मिलकर थोड़ा और वक्त मांगते हैं प्रेटी के लिए शनिवार का देन अच्छा है तुम क्या कहते हैं बड़ो की बात को कैसे इंकार करें मैं अपनी बेटी को इस पेट्टू के घर भेज रहा हूं बहु बनाकर इंगेजमेंट दो दिन के बाद है और शादी इंडिया में है अगले महीने ग्रेट बेस्ट फ्रेंड्स अबिकमिंग रिलेटिवस अब काच्छी लेटर केपी बाई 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 बॉल प्लेज प्लेज कोई बड़ी बात नहीं है मेरे पास एक बढ़िया अनिमेटर है रॉबर तुम उसे शामिल कर लो थैंक यू रॉबर्ट यह काम कर पाएगा ना तुम फिकर मत करो मुझे उस पर भरोसा आप अट लॉट अप गेम बनाना एक क्रेटिव जॉब है वो मेरी टीम के साथ एज़स्ट कर लेगा बस इसी बारे में हम लुग कुछ दिसकस करना चाहते हैं अगर वो एज़स्ट नहीं पाए तो तुम कर लो सॉरी मुझे एज़स्ट करना नहीं आता है यूथ एटिट्यूट मुझे तुम्हारा नाम तो नहीं पता पर एज़स्ट करना जरूरी है वरना काम नहीं बनता मुझे भी आपका नाम नहीं पता पर अगर एज़स्ट करेंगे तो हारेंगे देखो विकी य इगो की चक्कर में इतना बड़ा कोंट्राक्ट लूज कर दो कि? इतनी दूर मैं कोंट्रैक्ट लूज करने नहीं आया और हां ये सिर्फ गेम नहीं है कि एक शॉट मिस हो गया तो दूसरा मार लिए ये इमेरा ड्रीम है और मैं रिस्क नहीं ले सकते Excuse me, मैं ऐसा नहीं सोचता। यह आपकी प्राबलम है। क्या मतलब है तुम मतलब है तुम मतलब है। नहीं तुम रुको, जवान खून है, जिद में प्रजेक्ट खो देगा। अगर इसे अकल होती, तो इतना अकड के बाद करता है। इसे समझाना पिकर। ए पिछली दिवाली के हिरो, तुम लोग क्या खुद को फिरंग समझने लगे हो। और ऐसे कपड़े पैन लेने से को फिरंग नहीं हो जाता। और यह क्या खेल है। इतने बड़े मैदान में एक छोटी सी बॉल को मारते हैं और फिर उसी को डूढने लग जाते हैं। बोर नहीं होते हैं। और अटिटूड़े जो शादी करेगा उसकी जिंदगी तो नर्ख हो गई समझो। उसके बाद मैंने शिवाजी की जगह अपने पुराने दोस्त को रख लिया। हमने अपने बिजनस की एक नई से शिर्य से शिरुवात की। तो यह जो पर दोस्त करें। यह जो पर दोस्त करें। कुछ तिनों बाद हम लोग इंडिया के लिए रवाना हो गए। मेरी बहम की शादी की तारीख नजदीक आ रहे थी। अपने परिवार से चार साल बाद मिलने वाला हूं मैं। इसके लिए वे दुनिया भर के बैचलर लड़के लडकी नड़कें से यह फॉर्म पर रहे हैं। कि अब दो लोगों का जवब उनके हतो यह चोपलेट रिलीज करवाएंगे। क्या बख्वास है प्लीज ट्राइंग यार तू ट्राइ कर ले तुझे कोई नो कोई अफ्रिकन मिल जाएगी अफ्रिकन मिलते हो वो मुझे मिल जाएग तो पसंदीदा कलर वाइट पार्टनर की सबसे अच्छी चीज क्या होनी चाहिए अफ्कॉस स्माइल वो खुश हो तो क्या करना चाहिए डैंस क्यों आंकल कहा है आज कला दिन भर शादी की तैयारियों में लगा रहे था हूं बेटा तुम तो ऐसे कह रहे हो जैसे सारी तैयारियां तुम ही कर रहे हो मैं कुछ नहीं कर रहा हां बड़ी मदद कर रहा है मेरी सारी मदद तु लड़की के बाब नंदू के लिए कर रहा है हमसे कम किसी के लिए तो कर रहा हूं चला मैं चलता हूं अंकल काफी तीसरा वर्ल वार अभी हुआ नहीं है आपको कैसे पता ज्यादा नाटक करने के जुरत नहीं ठीक से पड़ो कोशिस तो हुई है हलो बेबी बारा महीनों में चौदा तरीकों से तुझ पर प्यार लुटाओंगा मैं डाड़ी ओए फटे हुए डोल शकल तो तेरी ढंकी है नहीं कम से कम गाना तो सुर में गाया कर सुर्दास की आउलाद ओके डार्लिंग ओके बोलती हुए इस देवदास की पारों बनेगी कब तक इसकी बत्तमीजिया सहते रहेंगे मेरी शादी होने तक वही तो कब करूगी शादी डैडी की एक खवाई जल्दी पूरे होने वाली है उन्होंने दीडी के लिए एक दुला डुंडा है क्या हैं मैं कुछ तेर नहीं कर रहा हूं बेटी हमारे पीच जो डिस्कस्वा वो ही बता रहा हूं आपने उंसे क्या कहा होंगा मेरा बेटा Australian dollars कमाता है, शादी के बाद वो तुमारी बेटी को Australia ले जाएगा, यही का होगा न? Australia ले जाएगा? No way, Australia को छोड़ो, वो तो किसी और country में settle होने को तयार नहीं है, हमने इस रिष्टे के बारे में तब सोचा था, जब तुमने इंडिया में settle होने की बाद गही थी लड़की कौन है पापा? वो लड़का? वो लड़की? वो बच्पन में इतना अक्डू था? वो बच्पन सही, टीचर के रीज हारती थी मुझे पर, वो टॉर्चर है डाइड, टॉर्चर! लोग हमेशा एक जैसे नहीं होते, वक्त के साथ सब बदल जाते हैं देखो विकी, मैं तुम्हें फोर्स नहीं कर रहा है, पर उसे एक बार देखने में बुराय क्या है? कुछ नहीं है हम 10 دن के लिए वहाँ जा रहे हैं, देख कर बताऊंगा वो 10 دن के लिए यहां आ रहे हैं, देख कर बतांगे मेरे लिए यह सब एक डेटिंग है, आप लोग कुछ तैमत कीजेगा मैं आपसे पहले ही कह रही हूँ, अगर उसने अपने फॉरें रिटान होने का रॉब मुझ पर जबाने की कोशिश की या उसने मेरी इज़त नहीं की, तो चुप नहीं बैटूंगी जैसा तुम चाहो, भगवान जी, अगर यह रिष्टा पक्का हो गया ना, मेरी पती, आपके दर्शन के लिए अपने सिर मुणवा कर अपने घुट्नों की बन चल कर आएंगे, पेटा, एक जमाने में यहां से लेकर वहां तक सारी जमीन हमारी थी, तुम्हें आद है ना, आद में दर्शन कर लेना, अरे अगर हमने दर्शन नहीं किया तो हमें पाप लगेगा, हाँ, क्या हुआ जी, पंक्चर हुआ है, अरे दूसरा टायर भी नहीं है, मैंने बोला था ना, मंदिर में दर्शन नहीं किये, तो संसा में लेगा, मा, भगवान हमारी तरह मतलब ही नहीं है जो मंदिर नहीं जाने से ऐसा करेगा अच्छा आप लोग मंदिर चलिए मैं टैर ठीक करवा के आता हूं सुनो देखना कहीं इधर उधर भटक ना जाओ क्या कहा आपने मैं बच्चा नहीं हूं डैट आई नू लिफ्ट देने के लिए किसी को तो भेजिए मेरे पास नहीं यार काव की गवार लड़की है रुक है कहां जाने तुम्हें प्राव के घर तक नहीं मेरी कार का टायर पंक्चर हो गया तो पहले मुझे पंक्चर वाले के पास जाना है नाम क्या है वेकी मुझे नहीं पता था कि कहां की गुरियां इतनी एडवांस्ट हो गई कि किसी को लिफ्ट यह से कि इसलिए मैं पहले डर रहा था यहां पर डॉक्टर राव की बेटी पिया को जानती हो जानती हो कुछ नहीं मेरे मॉम डैड उसे मेरे गले बांधना चाहते है पता नहीं कैसी है मोटी है काली है नाटी है यहां सुंदर होना जरूरी है मैं नहीं ऐसी कोई बात नहीं मैं तो यहीं पूछ रहा था बचपन में बस वो थोड़ी खिसकेली थी थोड़ा दा स्क्रूड ही ला था सिर्फ अपनी ही सोच रहे हो उसने मना कर दिया तो मुझे मना करें नहीं सकती नो चांस यार अभी पता चल जाएगा क्या कर सकती हू पंक्चर वाली की दुकान उस तरफ है ठीक है वैसे तुम भी बहुत खुब सुरह था मसा कर रहा था मेरे साथ वॉक पर चलना पसंद करोगी है कि मिलेंगे सफर एंजॉय करना गाम की प्यारी सी गोरी एक मिल एक मिल एक मिल सॉरी है यहां से सीधे जाएंगे तो कहां पहुचेंगे पहाड के पास ओके और उसके बाद नदी के पास नदी और पंक्चर के दुकान कहां में लेगी वो इस तरफ नहीं है सीधे चलते जाओ 10 क्लो मीटर क्यों बेटा तुम टायर चेंज करने चिंच पुकली गए थे क्या मस्भी करो इतने सालों के बाद गाउं आया है जरूर गाउं में घूम रहा होगा बेटी प्रिया अरे विकी के लिए एक ग्लास पानी तो लेकर आओ आओ की कोरी असले असले आखरी बार जी भर क्या सले तुमने दस किलो मेटर चलाया ना मुझे अब देखना आगले दस दिनों में तेरा क्या खाल करता हूं यू आर रिजेक्टेड खुदको बहुत समार्ट समझते हो मुझसे दूर ही रहना वरना नानी याद दिला दूंगी वैसे तुम्हें दस किलो मेटर दूर इसलिए छोड़ा था कि तुम समझ जाओ कि यू आर रिजेक्टेड आपका सफर अच्छा तो रहा ना वो तो अभ यह ग्लासिस गुची के है ना ओकले मुझे दोगे हमने सबसे कया के तो रखा है लेकिन पकी तारह किसी को नहीं बताई है कोई बात नहीं चल कर सबको बता देते है हमें जाने की क्या जरूरत है हम विक्की चला जाएगा विक्की वो फिर कहीं भटक गया तो हाँ प्रिया यह ठीक रहेगा अब आएगा मुझा बेटा मीठा नहीं खाता अब पता चला इतने कड़वी क्यों मीठा जो नहीं खाते इसकी तो मैं हाँ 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 थैंक यू पहले बता किस बात से ज्यादा चड़ती है तेरी बहन एक नहीं तीन बात बताता हूँ किसी ने अगर उसे गुलाबो कहा तो उसकी खैर नहीं चलिए राख और मज़ेगर गुलाबो मेरे लिए चिकन लाना मामू बेंजर ही कहां आपको गैस हुई का बाता हाँ अनिक उई तरह से नहीं हो तरह है इस तरह से मना है क्या उल्लू बनाया थोड़ा मजाख करने का जी नहीं करता तेरा यह कर रहा थोड़ा टेटवा दबादू नहीं दबा पाएगा इस नाचरल सब जलते हैं मुझ से क्योंकि मेरे जैसा बनना मुश्किल है नामुम्किन है क्योंकि मेरी बात यह लग है चपल निकालो जल्दी पचास रुपए की है चोर बाजार से लिया अब धोड़ा लो अरे चपलों को नहीं मेरे पैरों को धोना था सुन रहे तेरी बेटी है रहा हमाले नाम क्या रखा है हमरी मां का नाम लटीका लटीका यह कैसा नाम है दू बढ़ी आया ना पसंद यह चोटी लोग चोटी पसंद मुझी काफी इतना पसंद है न कि अंकल आप मूछे मुलवा लेगे तो मेरी तरह जवान और स्मार्ट लगेंगे तुम बता क्या ठूस रहे हो सिर्फ सांबर खा रहा हूं अरे अगर खाली सांबर पियोगे तो कैसे तेस्ट आएगा तुम्हे तुम्हे थोड़ा आलू मिलाओ और बाती साब सब्जिया मिलाओ और खाव थोड़ा गाजर भी खाव प्तागो भी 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 खाव लोग थूस अपने पेट में अब धेल्या पाप पर चुरा करके डाल दिया इसमें देखना आप आएगा मज़ा तुम्हारे लिए भी मैं कुछ टेस्टी बनाता हूँ आपका हाथ तो नहीं चल गया नहीं बिल्कुल नहीं मैं तो आग को पानी में बिल्कुल नहीं तो आग को पानी में भीगो के पी सकता हूँ मैं बस अभी हाथ दो क्या आया मैं नहीं भिकारी है कैसे हो विकी बाबू पाइचाना नहीं तुमने मुझसे वादा किया था कि अगर मैं एक रुबिया देगी था तो मुझसे शादी करोगे सच में अभी देदो शादी कर लेगा तुमसे तुमको कैसे बूल सकता हूँ तुम इस गुलाबू की नाग चासाफ क्या करती थी अब क्या करते हैं बीचारे के पैस कोई काम धंदा नहीं है वीडियो गिम बनाता है जो फालतु लोग खेलते हैं हम कार में नहीं जा रहे थोड़ी खराब है तोड़ जाओ मैं चला लेता हूं क्यों ब्रेक लगा कर चिपकनी के लिए हाँ, वाँ, क्या खुश्बू है मुलायम बाल हाँ, उत्रो हाँ, ओके तुम चलाओ, पर ब्रेक मत लगाना वरना शामत आई समझो हाँ, हाँ, यह क्या कर रहे हो इस क्या क्या लगाँ तुम्में तो खांप्रेक मत लगाँ हाँ, स्टाप उत्रो हाँ, भुविव कल तो म ऑजेताप मेरी मदच्छी कोई जरूरत नहीं हैपी गर के टेरिस पर एक स्पेशल जगह है जहां कोई नहीं जाता वो पता नहीं क्यों से स्पेशल लगता मेरा आइफ। यह तुम क्या रहे हो? शर्म नहीं आती मेहमानों कर घर पर पी रहे हो वैसे मैं भी कभी घर पर नहीं पीता पर जब पता चला यह जगह तुमाड़ी खास है तो सोचा यहीं पी लेता हूँ चलो उठो और यहां से निकलो यह मेरी जगह है मेरी प्राइविट जगह है आउट हेई वसे पीने की मस्त जगह है जेल तो भी शुरू हुआ है पिक्चर तो भी बागी है मेरे दोस्त गुलाबो इसका में पुटा करो कुछ सबज़ दिया रहा हालो हाई प्रिया तुम्हारा विक्टी कैसा है अभी भी पहले जैसा ही है इरिटेटिंग इरिटेटिंग दो दिन में परिशान हो गई दो दिन की बात करेंग मैं तो उसे दो मिनिट भी जेल नहीं सकती आपो तव कि लेह पॉपनी आपटा जैसे हाई आपो कर दो कर दो मुझे विक्की पसंद नहीं है डाडी, हर बात में बस जीतना है उसे, बिल्कुल नहीं, बहुत जिद्धी है वो डाडी है, इरिटेट हो चुकी हूँ, शरारत तो तुमने शुरू की थे ना बेटा, जरा आइने की तरफ देखो, हम मुस्कराते हैं, तो वो भी मुस्कराता है, और अगर हम उसे घुस्से से देखते हैं, तो वो भी वही करता है, इंसान भी वैसा ही होता है, तुम हमेशा कहती हो ना कि जो भी हम देते हैं, वही हमें मिलता है, ये भी बिल्कुल वैसा ही है, मैं कोई जबरदसी नहीं कर रहा हूँ, मेरी खातर सिर्फ एक दिन, विकी के लिए सोच कर देखो, उसके बाद भी तुम्हारा मन नहीं बदलता, तो ना कह देना, हमारी बीच, जो भी हुआ है, उसे भूल जाओ, अब एक नहीं शुरुवात करते हैं, लेट्स बी फ्रेंज, तुम बहुत खुबसुरत हो, कहा ना जगड़ा भूल जाओ, यखीन मान, तुम वहागई, खुबसूरत लग रही है, मुझे लगता था कि साड़ी में तुम ब तुम है, आम सारी, फ्रेंचिप में, नो सारी, नो थैंक यू, सुनो, जैसे ही प्रिया विकी को लेकर इस कमरे में आएगी तुम उसके ओपर चाद डाल देना, फिर इस बंबू से उसके तंबू खार देंगे, इस काम में मालकीन हमार साथ देगी का, अरे भाई, क्यू नह चोटे, वो मेरी भांजी है, मैं इशारा करूगा, वो समझ जाएंगे, हाई बाबी, तुम विकी को कमरे में ले आओ, गेम ओवर, हाँ, मुझे मेल कर दो, या, समझा है देदना दुन, ले तदादन एक और लिग, हाँ, हाँ, इका मालक, आपने इका इतना मारा, फिर भी चट्टान माफी खड़ा है, इसे मैंने इतना मार मारा, कि इसके दिमाग का फ्यूज उड़ चुका है, लेकन किसी को छुपके मारने में कोई मर्दानगी न गलती से मिस्टेक हो गया, it's a mistake of identity, तुम मेरा स्मूज बलाओगे, मा कहती है गलती इनसान से ही होती है, आपको तो ए खरोच तक नहीं आई मालिक, खरोच देखने है, ऐसी जगह खरोच आई है, ना तो दिखा सकता हूँ, और ना छुपा सकता हूँ, विकी, वो देखो स्कूल, कुछ याद आया, हाँ, हाँ, अच्छी तरह याद है, स्कूल से मुझे मैच्स की टीचर की याद आगी, oh god, he was a nightmare, अगर मुझे टेबल्स याद नहीं होते थे तो वो मुझे स्केल से घुटने की हड़ी पर मारता था, और पांडुवा वो याद है अगर मैं दोस्तों से फिर मिल पाता, का पूरा हो गया, नहीं साथ, अरे जल्दी करो, प्यास से मेरी काई मर जाएंगी, जाओ जल्दी, हाँ, पानी बिलाता हूँ, नमस्ते अंकल, नमस्ते नमस्ते बेटा, ये कौन है, ये मुझे नमस्ते भी नहीं कर रहा है, विकी, आन करने भी जा सकती है, इसे वहां काम करने की क्या जरूरत है, यहां मेरा तबेला है, और उसे यहां वापस बुला लिया, लेके दुवारे, पिताजी तो मेरी तरह बिजनस मैं नहीं है, अब तुम क्या करोगे, बहुत मुश्किल हो जाएगी न, कोई मुश्किल नहीं होगी अंकल, यह विडियो गेम्स बनाता है, अगर एक भी गेम बिका, तो हजार तबेले खरीच सकता है, यह तो नहले पर देला मार रही है, चलो विक्की, बैग में पकड़ो, कल्लू भाई, यह बाबी है न, मारू तेरी हल्लू हल्लू, जल्दी चलो विक्की, आपको नहीं सु तुने कहें उसको हावा तो नहीं बोल दिया, नहीं, जान्दाव नहीं बोलेगी, और अगर गलती से भी हाँ किया न, गेम बजा डरूँगा, चलो, निकलते, अब यह जो कर का न, माप उनका कल्लू, मारू तेरी हल्लू हल्लू, यह आप उनके रगों में समाई है, आप उ अरे हाँ, तुम सही कह रही हो, यह क्या क्या, तुमने काने बदल लेगा, इसलिए इससे शेहर ले जाकर खलास कर देगा, अरे मैं तो माजाग कर रहा था, पर तुम तो एक अफ़ते बाद शेहर जाओगी न, तो एक काम करा इसका खेल, आज ही खत्म कर दो, देदे, आप तो नाराज हो गई, ओ, ओके, यहाँ अगर आसपास में कोई कुवा है, तो मैं इसे मार कर वहाँ फिक देता हूँ, गुड आइडिया, पहुच गया, यह मुझे के बास लाया, कोई मेरी जान बचाओ, कोई मुझे बाहर निकालो, इडियट, सुन प्यारे, जितना तेरे को किसी लड़की से अपने प्यार का इसार करने का हक है, उधना ही लड़कियों को तेरे प्यार को ठुकराने का हक है, जोर, जबरदस्ती और धमकी से प्यार नहीं मिलता मेरे भाई, फिर तु क्यों बेकार कोशिश करता है, देख या कोई ने कोई होगी जो तुझे दिल से प्यार करेगी बस सबर कर और उसका इंतजार कर गो एक है भाई गुड़ लाख चलो चैनल पुछ तो सोच नहीं पुलेगा इकाम मालिक विकी बावो का गेम बजाएंगे अरे उसका गेम बजाना तो एक मिनट का काम है अरे मैं तो उसके कपड़े भाड़ भाड़के उससे पाई पाई का हिसाब लूगा उसके बाल पकड़के उसके मूह नहीं कपड़ा ठोशूँगा उसके बाद उसे बोरी में भरके कोड बारूगा ऐसे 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 हेप हाई बेदी हाई हाई मामा जी, आपका बै, जब तु लोटमठ हो रहा था जब तु टालीया बजा रहा था… मैं यूद आया मैं सबने कोले खा रहा था तु अंखे अवा खा रहा था हाथी के भच्च? मामा कुछ भी बोलो, पर हाथी के बच्च मत बोलो तो और क्या बोलो? ग्रेवा ऐसा लगता है कि किसी भैसे ने पैंट और शट पैंट रखिये हाथी का बच्चा ने तो और क्या को तुझे है मामा की निया तेरी सूल मामा की बच्चा मत का हाथी का बच्चा मामे है है हुआ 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 है अगर तुमने कोई हिशारी की और अगर मुझे आख उठा के भी देखा तो मैं तुम्हें यही कार दूंगा है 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 कैसी लगिंग बाभी गुट तो तुमने उसे हां कह दिया अभी तक हां तो नहीं बोला है पर इंकार करने की कोई वजा भी नहीं है हमारे प्रोजेक्ट के लिए उस नहीं कंपनी ने क्या का यह क्या है विकी हां क्या मतलब इसका कहा तक कंपनी यहीं शुरू करेगा इंडिया में सेट्ल होने की बात हुई थी ना फिर तुमने थीन साल के लिए आस्टेलिया में जॉप के आफर के लिए कैसे आ कर दिए ओफर किसी छोटी कंपनी से नहीं है प्रोजेक्ट खातम होन अरे आप समझते क्यों नहीं हैं या समझू हमने फैसला इसली लिया था कि तुमने इंडिया में सट्ट देश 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 द्रीम है ऐसा लगता यही सपने देखता है बस विक्की को जाने दीजिया आंकर तीन साल तो पलक जपकते निकल जाएंगे अपने सपने पूरे करना बहुत ही इंपॉर्टन्ट होता है आंकर और जिंदगी की असली खुशी तो दूसरों की ही खुशी में है ना है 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 तुम यहां पर हो मैंने तुम्हें कहां कहां नहीं रूड़ वज़े क्या कर रहे थी मुझे यहां बैठना अच्छा लगता है जिब मैं छोटी थी तो मम्मी मुझे यहां खिलाती बहुत सी कहानिया सुनाती होमवर्ग भी कराती इसलिए तो इस जगह को गंदा होते हुए नहीं देख सकती गुट ममी को डैंस बहुत पसंद था इसलिए मैं उनकी याद में आज भी डैंस प्रैक्टिस करती हूं क्या तुम्हें डैंस पसंद है कि अब वगर हमें डांस करना तक तो ठीक है ट्रडिशनल डांस आथा पसंद नहीं है ओके हाँ अब बादे गुलाबो ओ सॉरी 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 हापी बादे प्रिया कि तुम्हारी इसी खुशी को देखने के लिए मैंने एमेंस भीज़े अगर सामने से विश कर था तो तुम सिर्फ थैंक्स बोल देती पर मैं इस मौके को यादकार बनाना चाहता थी थैंक्यू तुम तो यहां बैठे हो तो यह भीजा कैसे मेरे लेप्टॉप में एक फेसलिटी मैंने मैसेज रिकॉर्ड करके टाइम सेट कर दिया था तो सही वक्पर मैसेज पहुच गया कि ओ गॉड पहली बार मैंने किसी लड़की से इतनी देर बात की पथा नहीं क्यों पर तुम्हारे साथ बात करते हैं मुझे बहुत अच्छा लगता आज से यह जगे तुम्हारी भी है चाहो तो यहां ड्रिंक भी कर सकते हूं इस प्यारी सी जगा को गंदा करूं कभी नहीं कि अरे हां बात्रे पाटी कहा है वाओ अंकल कोई है रेनू कलपू आप सब को बुलाना जो था हाँ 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 घर तो बहुत सुंदर है यह हमारा गर नहीं है प्रिया का है हम सब यह सहरां को उसने सहरा दिया है कि अनाथों की लाचारी कोई नहीं समझ सकता लेकिन प्रिया को इस दर्द का एसास अच्छी तरह से है इसलिए उसने हम सबको एक छट के नीचे पना दी उसकी वाज़े से बच्चों को मावाप मिल गए और और हम बुड़ों को बच्चों का प्यार हमें हमारी खोई हुई हर इंसान अपना बर्थड़े अअपने घर्वालों के साथ मनाना भी पसंद करता है पर मुझे इन लोगों के साथ अपना बर्थ्रे मनाने में बहुत क्वशी मिलती है मेरी छोटी सी दुनिया का बहुत एहम हिस्सा है ये लोग तुमारी दुनिया हमेशा खुश रहेगी दिल से दुआ है, भले ही मैं आस्ट्रेलिया में रहता हूँ, मेरी दुनिया, मेरे घर, ओफिस, दोस्तों और पप तक ही सीमित, मकर तुम ऐसी नहीं हो, ये तुमारा प्यारा सा घर, ये मंदिर, ये गांफ, तुम इन सब से जुड़ी हुई हो, सही माइनों में जिंदगी त और अगले ही पल्वरी की खत्म हो जाएगा, एक बात फिर से सोचलो मालिक, कहीं लेने के देने ना पड़ जाए, इसमें रत्ती भर की भी जोखिव नहीं है, ति गाड़ी क्या वाज आ रही है, दो गाड़ी है क्या, हाँ, दो सुमों है, उसमें से डॉन उत्रा, कल्लू को अब उनको तुने डिकी में बन किया था ना, अब तू अपनी संबल, जानता ये कौन है, अनुमान जिम का मालिक, पड़ेगा एक मुक्का, बन जाएगा लुखा, और ये है पहलवान नमबर दो, उठाके आइब्रो कर देगा तेरा बैटरी लो, और इनसे में लिया हमारे का पहलवान है, जाहे जो कोई भी हो, खोड कर मरोडे उसको, डालिंग, कोई अर्जेंट काम छोड़ कर तो नहीं आया न, हो सकता है, चार-पांच महीने अस्पताल में रहना पड़े, कोई प्राब्लम तो नहीं न, क्या बे, तू मारेगा मुझे, मैं नहीं मारूंगा, त तू... अब्धे, ढूरे, मारू. बज्जा, आया! इस प्राप्लम, टेंडा का ड़ाला. जोत्ति, जोत्शित, वे सेजने सो ते सेटे reactor कारीजिन करैंशिरर दे unos तर्थे क seasुधी, लुंञे है कमया देराओक जा intrinsीर कउ तो पर दाने yrics मेंवादD मेंगर देराओक तब पर देस्तित है जो भी कि ओ कि देराओकेनी सीत्सितित गचत्तुरी तेराओकें liar अरे छोड़ नेरे घर में मामेल नहीं है किया वो देखिए हमारे आदमी अरे सुन मुझे हमारा भवेश अंधिर में दिख रहा है यहां से निकलने में भलाईए मालिक मैदान छोड़ के भागत हो एक पत्रा ज्यादा होना तो पत्ली गली पकड़ने में भलाईगे चल भागती है अरे ते प्रा ज्च यॉआ हो पको एक फोड़imaan प्रा उन्यादाया है खुँआ हो दिख के लोले फिस ते ते नहीं होना Smalls बÂडल़ में दित दो हो आव दिख पड़ पो आप कि दुख रहा है डॉक्टर कुछ इन रिस्ट करना होगा ओके यह क्या है प्रिया मैं अपना बचाफ कर सकता हूं मुझे पसंद नहीं है कि कोई मेरे लिए यह त्याग और बलिदान करें आइंदा ऐसा कभी मत करना सॉरी अच्छा नहीं लगता तो नहीं करूंगी ओके लेकिन वो तो कर सकती हूं जो मुझे अच्छा लगता है हां तो रोका किसने है तुमने वाट यह करना मुझे बहुत अच्छा लगा यू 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 आर मैट अच्छा लगता विश्वानी देवर्ण एविक्या मैं शीवा बोल रहा हूं तुमसे मिलना चाहता हूं शीवा इस वक्त मैं इंडिया में हूं मेरी बहन की शादी हो रही है ठीक है या बाए शीवा सब ठीक है ना कुछ ठीक नहीं है तुने सही कहा था दोस्त जब से स्वाधी के लिए मैंने खुद को बदला है सारी खुशियां चीन गई है मैंने उसके लिए अपने सपने अपने शौक अपना जॉब सब कुछ छोड़ दिया या पर फिर भी मैं उसे खुश नहीं कर पाय हमने शादी करने में थोड़ी चल्दबाजी कर दी अब तो हालात इतने बिगड़ गये हैं कि हमें एक दूसरे को डिवोस देने जा रहे हैं ओ शिट तो चले अब मेरे तुमसे कहा था ना बाहर जाने वाले हैं अब ही नहीं बात में चलते हैं नो वे तुम्हें चलना ही होगा प्लीज चलो ना प्लीज यार वाइडोंट यूंट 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 अब हुआ हुआ है हुआ है अब दुम्हें अब लुक्राइब दूसरी अ मुम्हें बूल गए नो सौरी नो थांक यू अब चलो अब चलो पर कहां सीख्रिट हम कहां जा रहे हैं प्रिया आओ स्कूल फ्रेंदिस नहीं. कृष्णा? या, भाई, तुने तो पैच्चा लिया. इतना मोटा कैसे हो गयो तु? वेटे-वेटे काम करता हूँ ना? और तु रवी यह ना? नहीं, नहीं, राजु. अ, सॉरी, हाई! हाई! दू प्लस टू कितना होता है? कितने दिनों बाद आये? जीते रहो, बच्चे. जुग-जुग-जीओ. थैंक्स तो तुम्हें प्रिया को कहना चाहिए. ये सारा वी यूनियन का प्लान उसी का था. पास में रहते वोड़ी उसने मुझे पचास बाल फोट किया. वैसे तुम यहाँ पर कितने दिनों से हो? एक हफ्ते से. एक हफ्ते में क्या जादू कर दिया? मैं उसके पिछे बच्पन से पढ़ाऊ. आज तक उसने मेरा एक ग्रिटिंग काड़ भी एकसेट नहीं किया. मैंनो तो यहाँ तक सुना है कि उसने नॉन्वेश शुरू कर दिया, डांस छोड़ दिया, और तो और अपने कुत्तों से भी मुझ फेर लिया. जो लड़की आज तक गाउं से बाहर नहीं गई, वो तुम्हारे लिए आस्ट्रेलिया जाने के लिए राजी हो गई. गुरुजी, हमें भी कुछ सिखा दो. जो अपने के लिए राजी हो गई. ठैक्स, विगी. अकसर ये गवराथ होती थी कि मेरा होने वाला पती मुझे कभी समझ नहीं पाएगा. पर जब तुमने कहा कि तुम्हें मेरी दुनिया बहुत खूबसूरत लगी, तो ठिकाना नहीं रहा मेरी खुशी का. थैंक ये सो मच पर अंडुस्टानिंग वाल्ड. विगी भाईया, अंकर आपको बुला रहे हैं. जजमान, मैंने दोनों की कुंडली पढ़ लिये, कल इसी समय का मोहरत बहुत अच्छा है. विकी का है? आब बढ़ाओ, कल का मोहरत मंगनी के लिए बहुत अच्छा है. बहुत जल्दी नहीं हो रहा है, डाट. ये क्या कह रहा है, बढ़ा? तुम्हारे जाने से पहले मंगनी हो जाया तो अच्छा नहीं है, क्या? आपको याद हैना, डाट. आप मुझे ये दस दिन का वक्त देने वाले थे. आपने तैय कर लिया और आपने मेरी पसंद के बारे में पूछा तक नहीं है. ये क्या मज़ाख? क्या तुम्हें प्रिया पसंद नहीं? ये मुझे पसंद है. लेगन हम एक दूसरे का साथ निभा नहीं परें. हम दोनों की दुनिया एक दूसरे से अलग है. अगर साथ रहना है तो या तो उसे अपनी दुनिया छोड़नी पड़ेगी या फिर मुझे अपने सपनों को भूलना पड़ेगा. और मैं ऐसा कर नहीं सकता. क्यों नहीं कर सकते? उसने तो तुमारे लिए अपने डांस तक को कुर्बान कर दिया? यही तो मैं नहीं चाहता दैड. वो मेरी वजह से अपनी जिंदगी के मायने क्यों बदले? मायने बदलने के बाद भी वो दुखी नहीं होगी. बताए क्यों नहीं होगी दुखी, जिस डांस की वो 20 साल से प्रैक्टिस कर रही उसे छोड़कर दुख नहीं होगा, जिस कुत्ते को इतना प्यार करती उसे छोड़कर दुख नहीं होगा, ये modern dress नहीं पहनती, meat नहीं खाती, क्योंकि इसे पसंद नहीं है, मेरी खातेर इसे स करने की क्या सरोत है, अभी ये सब ठीक लग रहा है, लेकिन शादी के बाद क्या है, इसे अपनी दुनिया बहतर लगी तो? प्रिया तुम्हें बदल कर प्यार करे वो सही है या तुम जैसी हो तुम्हें वैसे प्यार करे वो सही है हर लड़की की दुनिया उसकी शादी से पहले अलग होती है विकी लेकिन उनमें से कितनों के दुनिया अतनी खुबसुरत होती है समझाता करने के लिए आज ये तयार है पर शादी के बाद ये कभी खुश नहीं रह पाएगी क्यों समझाता करके क्या हम लोग खुश नहीं है ऐसे खुश नसीब लोग बहुत कम है डैड आपकी टाइम की बात अलग थी जिन्दकी तेजी से बदल रही सुभा घर से निकलते हैं तो पता नहीं होता कि किस वक्त लोटेंगे आज कल एक पूरे दिन में पती पत्नी एक दूसरे के साथ दो घंटे से उपर नहीं बिताते मैं कहता हूं दो घंटों के लिए भी कुई समझाता क्यों करें मुझे तो ताच महल भी पसंद है मां लेकिन मैं उसे अपने घर में लाकर सजावट का समान नहीं बना सकता आप आप सुर्य प्रिया वी अर्नाट मेट फर इज अदर आप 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 वो रऄ वो पूरी दीदी मुझे लगा वो तुम्हें मजाक में छेड़ रहा है अगर मुझे जड़ा भी पता होता कि वो इतना बुरा है तो मैं कभी उससे सब चीजे नहीं लेता कि इस पूरी दीदी प्रिया कुछ यादें हमें खुशी देती है और कुछ यादें हमें दुख देती है यह तो हम पर निर्भर करता है ना कि हम क्या याद करें और क्या भूले है कि और कि कि आण आठ आएक आतवनों इस तरह क्यों दुखी हो रहा है मुझे जानते भूख यही तो क्या गलत वहना कभी तो तुम्हारे तोing समझ में नहीं आता कि मैं उस लड़की के साथ खुश क्यों नहीं रहूँगा जो मेरी तरह सोचती पर ये बात डैट कभी नहीं समझ सकेंगे इसलिए उनसे बहस करना बेकार है खैर मुझे ये सब भूल के अपने लक्ष को पाना है और अपने सपनों को साकार करना है हाई फ्रेंट्स कैसे हो सब लोग अरे अपना नहीं आफिस कैसा है बहुत ही सुन्दर आसु दिखिंग अपने न्यू बोस्स तुम भी ना हाई हाई अभी तक बैग देके यहां बटक रहे हैं तुमें कोई बखरा नहीं मिला क्या है उमीद भी बहुत कम है जब तक तक तुम जवान लोग अपने जीने का रवईया नहीं बदलोगे अगर जिन्दगी में कुछ पाना है तो एड़ेस्मेंट करना सिको सक्सेस पाने के लिए मैं खुद को बदलने जुकने और गड़ गड़ाने में विश्वास नहीं करता है अपने अंदर कुछ खास होना चाहिए जिसकी दूसरे को ज़रूत हो इट्स्टाथ सिंप्ल अगर में स्री के सामने जुख जाता जासा कि आप चाहते थी तो अभी तक उसके साथ गॉल्फ खेल रहा हो था पर मैंने समझाता नहीं किया इसलिए आज उससे भी बड़ी कंपनी में ओफर है इस बेवगूफ ने तमें यह उफर दिया क्यों उसे नौकरी से निकालना है आप जा सकते हैं मेरा ओफिस तो आगे है हाई डाड़ी आप विकी को पहचानते हैं तूबे सट अगाद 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 अगर अगर उन्हें पिनावजे निकाल दिया तो लीगल प्रॉब्लम होगाद निकाल दिया तो लीगल प्रॉब्लम हो सकती है क्या लीगल लीगल कर रहा है मेरे उपर सो से भी ज्यादा कैसे चल रहे हैं क्या फर्क पड़ता है केस की बात नहीं है सर कंपनी की इज़त की बात है क्या इज़त की बात करते हो क्या मैं इज़त से नहीं जी रहा हूं शुट अप से कहो कि अपना रवाया बदले अगर नहीं माने तो लीगल डेपार्टमेंट से बात कर बात करके उसे निकाल दो okay, sir. अब तुम जा सकते हैं. राजये? जी, sir. इसे देखकर मेरे सिर में दर्दोना? एह? इसे इंडिया जाने का बंद बचा लगा. Okay, sir. जी जा जी एलो हाई में जोज हूँ काडबरी कांपनी से बोल रहा हूँ तुम विकी हो? हाँ क्या तुम ने काडबरी मेट फॉर इच अदर कॉंटेस्ट के फॉर्म को भर के हिसा लिया था? हाँ साड़े छे लाख लोगों में एक लड़की है जो मेरी तरह सोचती है? हाँ कौन है वो लड़की? कौनी कौनी…… हलो! है है विक्की बोल रहा हूं क्या तो मैगी बोल रहे हैं तुम कहा हूँ? कॉफी शॉप के सामने गाच्या तुम कहा हूँ? दूढ़ो मैं वही काम करती हूँ जो मुझे परसंद हो मैं किसी से एवे में मिलती उसमें डेफिनिटली कोई स्पेशल बात होने चाहिए ये तुम्हारा टेस्ट है ये चाहिए कि लिए कि तुम्हें कुछ स्पेशल है की नहीं? ओर्राइट, मैं तुम्हें पांच मिनिट देती हूँ मुझे ढून सको, तो ढून लो तीन मिनिट में ढून लिया तो तुम्हें कोई प्राब्लम? स्क्यूज मी, यहाँ पर मेरे और तुम्हारी तरब बहुत सारे इंडियन्स है, इतना असान नहीं होगा दो मिनिट काफी रहेंगे? अलवे, लेकिन दो मिनिट में नहीं डूनदा तो हम कभी नहीं मिलेंगे, ओके? कुछ नहीं हुआ, मैगी, यह टाइम आप, मैम, आपका ओडर, पर मैंने तो ओडर नहीं किया, मैंने ओडर किया, मैंने ओडर किया, अलवे, दो मिनिट पहले, एपल पाई, चोको पाई, और मिनरल बॉट, मैं जानता हूँ तुम्हें पसंद है, वो कैसे? सिंपल, हम दोनों एक ही ब्रांड का परफ्यूम यूज़ करते हैं, एक जैसे वीडियो गेम्स खेलते हैं, and most important, स्पेशल लोगों से मिलने वाइट कपड़े पहन कर जाते हैं. पहली क्यों नहीं बताया, मुझे पता है कि तुम्हें भी मेरी तरह हादना पसंद नहीं है, तो तुम भी जीत गई, मैं भी जीत दिया है. मैं तो उस लड़की को देखने गया था, जो मेरी तरह सोचती है, लेकिन मुझे उससे मिलते ही पता चल गया है, कि ये लड़की मेरे लिए सही है, ये भी वही करती ही जो से पसंद है, बेलकुल मेरी तरह, हर बात मैं अजस्ट करना इसका स्टाइल नहीं है, हमारी दुनिय जैसी है, तो अब क्या, डेट पर चले, क्या, अभी मिले और अभी डेट पर जाना है, हां, देखो, 40 देश, 200 एरपोर्ट्स, और 6 लाग लोगों के बीच, हम दोनों ही है, जो मेरी इट फूर इच अधर कॉंटेस जीते हैं, इंडियन है, और एक ही शाहर में रहते हैं, हम, देखो, मैं जबर्जस्ती नहीं कर रहा है, बड़ जरा सोच, एक ऐसा मौका जो 6 लाग लोगों ने गवा देखो, क्या, बहुत मज़ा आएगा, क्यूँ, हलो, हलो, मामा जी, मैं बोल रहा हूँ, कैसे हो बिटे, मैं ठीक हूँ, मामा जी, मैंने सुना, आप लोग मेरी शादी में नहीं आ रहे हैं, क्या है न, वो मुझे हिल्द कैम से टेंट करने है, और पेटू के भी एक्जाम्स चल रहे हैं, प्रिया तो फ्री है, वहां रहेगी तो बहुत अपसेट रहेगी, उससे एक वेकेशन की जरूरत है, मैं प्लेन का प्लेकेट भेज रहा हूं, बेहता होगा उसे यहां भेज दीजिए, यहां जब पहले आती थी, तो सिर्फ मम्मी की हियाद आती थी, अब विक्य की भी आती है, आप कहते थे कि दुनिया को हम जो देते हैं, दुनिया हमें वही देती है, मैंने तो प्यार दिया था उसे, फिर मेरे साथ ऐसा क्यों हुआ? तुम्हें कहीं गहुम आना चाहिए, शादी अटेंड कर लो. हाई मा, कैसे हो बेटा, सुपब, मा, पापा ने कहा था कि मुझे ऐसी लड़की कभी नहीं मिलेगी, जो मेरी तरह सोचती है, मुझे मिल गई मा, मैं बहुत खुछी हूं मा, अपने पती को बता दीजेगा, आज मैं उसके डैडी से मिलने जा रहा हूं, आपका अशिरवाद चाहिए, जस्ट जोकिंग मा, जस्ट चिल, बाई, सॉरी मैगी, ट्राफिक पर फच गया था, चल दिया हो विकी, तुहार डैडी का है, वो तुम्हारा इंतजार कर रहे है, कम, इतना असान नहीं होता ये काम करना, आप डैड, ये है विकी, अब बोलना नहीं कि ये, मेरा बॉइफरेंट, मैं अपरे ड्रीम प्रोजेट के सा बात समझाता नहीं कर सकते हैं, तुम लोग क्या खुद को फिरंग समझने लगे हो, ओर्ड आटिट्यूद, जंदिकी भी, हमें क्या, क्या जटके देती है, नाइस तु मीट यू सर, I'm sorry, sir, वो तुमारे लिए सही लड़का नहीं है, ये क्या बात हुई, डाड, पहले मुलाकात में ही आपने उसे रिजेक्ट कर दिया, पूरे एक महीने डेट करने के बाद मैंने उसे पसंद किया है, वैसे भी, शादी मुझे करनी है, आपको नहीं, लेकिन तुम तो मेरी मैं कोई बच्ची नहीं हूँ, और आपसे पर्मिशन भी नहीं मांग रही, ये मेरा डेसिजन है, तुम गलाट डेसिजन ले रही हो, मेरे हर डेसिजन को आपने हमेशा गलात ही का है, मैगी, अपना होनर जीजु को देखा कर यहां सेटल होने का इस से अच्छा मौका नहीं मिलेगा, ये गोल्डन चांस है, अजी, बाबू, लग्जा काम पड़ेगे! मैंने तुमसे कितनी बार कहा है कि वो सब… मैं जानता था आप ऐसी हरकत जरूर करेंगे, इन्हें वही मार सकता है? पर क्या होता आप खुछ और किराय के गुंड़े भिज़ देते मुझे मारने की ंद्धा, क्या फायदी? आपके पैसे बर्बाद होती है, और मेरा चाहिए… इसलीए तुम… तुम मारना चाहते है मुझे? आजै तुम मारना चाहते हैं तुम? आज, आजै में हुआ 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 आपकी प्रॉब्लम क्या है तुम दोनों का बच्काना प्यार मेरी प्रॉब्लम है शायद आपको पता नहीं मेट फॉरीच अदर की साड़े छे लाग एप्लिकेशन में से हमारी जोडी सेलेक्ट हुई है लाइफ कोई एप्लिकेशन फॉर्म नहीं है जिसमें चार में से एक आप्शन पर टिक किया जाता है हम अकसर प्यार में अंधे होखना गलत फैसल लेते हैं और उसका अंजाम भी भुगतते हैं ये ये बिलकुल गलत है क्या कहरें सेम तरह की कॉफी पीने को प्यार नहीं कहते हैं मिलकर कॉफी बनाने को प्यार कहते हैं तुम दोनों ये नहीं कर पाओगे मैं इसकी तरह सोचता हूँ ये मेरी तरह सोचती है अगर हम साथ में सिंद्गी गुजारें तो आपको क्या प्रॉब्लम है अगर तुम्हें कुछ पसंद नहीं हो तो तुम लड़ोगे लेकिन एड्रेस नहीं करोगे मेरी बेटी भी तुम्हारी तरह है तुम दोनों हमेशा जीतना चाहते हो अपनी सारी जिन्दगी तुम दोनों एक दूसरे से जीतने में खत्म कर दोगे एक साथ जीओगे कब तुम लोग माब आपको अपने बच्चों से सिवाई प्यार के और कुछ नहीं चाहिए होता लेकिन जवान लोगों को प्यार के साथ एक दूसरे से बहुत कुछ चाहिए होता है और तुम लोग ये बैलन्स नहीं कर सकते मैं बताओ आपकी प्रॉब्लम क्या है अंकल कि मैं मैगी से प्यार करता हूँ अगर आपको मेरे बारे में मैरेज ब्यूरो से पता चलता तो आप कहते कि वाह इतनी छोटी उमर में लड़के ने इतनी तरक्की कर ली मेरे बारे में बच्छा ही सोचते सेकिंड प्रॉब्लम बॉस और इंप्लॉई प्रॉब्लम कोई बॉस अपने इंप्लॉई को पसंद ने करता करता भी हो तो इतना नहीं कि वो अपनी बेटी का हाथ उसके हाथ में दे दे चलिए मान लेते हैं कि आप अपनी बेटी मैगी की शादी अपनी पसंद के किसी लड़के से कर भी देते हैं तो क्या गैरेंटी है कि वो उस लड़के के साथ जिन्दगी भर खुश रह पाएगी? मामला एकदम साफ है सर शादी के लिए भरोसा होना जरूरी हमें भरोसा है कि हम शादी करकर निभाँ पाएंगे और मैं दावे के साथ कहता हूँ कि सिर्फ मैं ही मैगी के लिए सही लड़का हूँ इस दुनिया में आपको छोड़कर ये बात कोई भी माने ठीक है अगर तुम्हें लगता है कि ये सिर्फ मेरी सोच है कि तुम मैगी के लिए सही लड़के नहीं हो तो फिर साबित करो चार दिनों में मेरी बड़ी बटी की शादी है सारे रिष्टदार यहां पर होंगे तुम भी आजाओ तुम्हें कुछ भी नहीं करना है जैसे हो वैसे ही रहाओ शादी के बाद मैं चार रिष्टदारों से तुम्हारे बारे में राय लूँगा कि तुम मैगी के लिए सही हो या नहीं उन चार लोगों में से अगर दोने भी सही बोला तो तुम दोनों की शादी कराऊंगा और इंडिया में एक कंपनी भी खोल के दूँगा लेकिन अगर ना कहा तो तुम्हें मैगी के साथ इस कॉंटेट को भी भूलना होगा हमें आपकी शर्ट मन्सूर है जो लेक्चर मेरे डैड ने मुझे दिया था ये वोही दोहरा रहे बड़ों को गलत साबित करने का इससे अच्छा मौका मुझे नहीं मिलेगा आप दो की बात करते हैं अगर किसी एक ने भी ना बोला तो मैं मैगी की जिन्दगी से दूर चला जाओ ये सब क्या चल रहे हैं जी ये कहते हैं कि साड़े छे लाख लोगों में से ये चुने गये थे मैं कहता हूँ पूरी दुनिया इनके रिष्टे को रिजेक्ट कर देगी चार दिन भी टिक नहीं पाएगा ये बोल जाओ से जी जी का खुश करने का एक और गोल्डन चांस मिल गया मुझे तू फामाउस तो आविकी तेरे कपड़े वही पर भाड़ूंगा मैं हाँ हाँ यू राजी हो इंग विद रिस्किंग शर्थ विकी प्रेस्क मुझे तो इसमें कोई रिस्क नहीं लगता तूम सब लोग तो खुश है ना हाँ आफ कोई मुझे ना पसंद करें ऐसा कभी हुआ है क्या अगर बाप ने तब हाशन नहीं दिया होता तो अब तक तो मैगी से मेरी शादी हो गई होती और मैं वैनिस में हनीमून मना रहा हुता हाई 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 डर्लिंग तुम निकल कब रहे हो आज रात की फ्लैट से मतलब कर सूब तक महुंचाओगे अफ कोस और हमारा चैलेंज सब्सक्राइब कल से शुरू हो जाएगा कि एक्सक्यूज मी मुझे वो एक मिनट हैलो राम बाबू हाँ मैं थीक हूं नो प्रॉब्लम ना याँ खाने को मच्छी है ना जींगा है तेरी लाइफ महां जादा अच्छी है सुना शादी होगी हनीमून मनाया के नहीं हाँ हनी मून की करेंट का मलें पहले मुझे पूछा था था न अब उससे पूछि रहा है अच्छा तुने पहले उससे पूछा पीज से क्यों हां वेक है में निल और बूर करें खार तो चोटा नहीं रहा अगर तु एतना ही बढ़ा है तो आपने बीबी कहा तुम्हें माफी का पैगाम मेरा पस्क्यूं में जाते हैं बॉल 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 हां गलती हो गई माफी के पैगाम के बदले तुम्हें बॉम बेजना चाहिए था इस इडियाट के वज़े से मुझे तेरे म अलग हो जाओ चले जाओ एक्टम करेक्ट बोला तुम तो लंडन जाकर कोई बेकार सी नौकरी डूड़ने वाले थे तो जाओ हमें छुटकारा मिलेगा तुझे नहीं मुझे मिलेगा ये शादी होने का इंतेसाब कर रहा हूं मैं तुम्हारा मानुस सुरत देखने से अच खुश रहेंगे, दोनों लड़ते रहते हैं क्या अऐसे भाई हैं खलत सला है उन दोनों की भलाई इसी में है यह साथ रहें वो दोनों एक दूसरे के सुख-दुक में भाजी होंगे तुम रहने तो तुम्हारी जिंटरेशन ये बात नहीं समझती सार, अपने फार्माऊस की खिड़की पर बैठ कर हमारी जनरेशन, जो असली दुनिया में रहती है, उस पर कमेंट ना करें तो अच्छा है ये बाते सुनकर मैं बोर हो चुका हूँ आप जो कह रहे हैं, वो सिर्फ किताबों में पढ़कर अच्छा लगता है, लेकिन प्रैक्टिकल लाइफ में इसके लिए कोई जगा नहीं डैडी डैडी? ये मेगी का फ्रेंड और शादी में आया है अतिथी देवोभव, इसलिए मैं तुम्हें कुछ नहीं कह रहा हमारा परिवार एक है, और शादी हमारे लिए उतसर जैसी होती है इसलिए हमारे परिवार को तोड़ने की बात बिलकुल मत करना तुम्हें तो मैंने यहां चार दिनों के लिए इन्वाइट किया था रामलक्षमन से जगडा करना, डैडी से बहस, लगता है दो दिन भी टिक नहीं पाऊगे I like this गर्फ्रेंड अगा तुम्हें किस करे तो टेंशन दूल होता है मूड बेटर हो जाता है टेंशन इस बात की है कि पहले ये दिन तीन लोगों से जगडा होगे मैं आज तक कोई शर्त नहीं हा रहा हूँ और ये थो प्यार का मामला है जीत हमारी ही होगी पताने हम जीतेंगे या नहीं मेरे परिवार के लोग डाइडी उनसे हमारे बारे में पूछेंगे पताने उनका जवाब ऐसा किसी ने मुझे कहा था कि बॉइफरेंट के किस करने से गर्ल्फरेंट का ठेंशन दूर हो जाता है मूड बनता है अगर मेरे मामा ने तुम्हे किस करते देख लिया ना तो तुम गए कौन वो जोकर तुम शायद जानते नहीं कि वो इस पूरे एरिया के छोटे डॉन है तुमने उनसे पंगा लिया तो तुम्हारी वाट लगा देंगे जिसे तुम शहर का डॉन कह रही हो मुझे तो जोकर लगता मैं जोकर लगता हु तुझे? मैं जोकर लगता हु तुझे? मुझे मजे 11 गाउं के हवलदार ढून रहे है सिहरी होने से पहले तेरा अब नहीं कुरा दिया ना तो तो मेरा नाम बदल देना समझा क्या है मुझे.. अचुम्मा लेले, कल दुनना दुनना करूँगा यहां भी किस किया यहां भी किस किया जा बतादो मामा को आई रे मेरी गोलु बूलु एक चुल्टा काम कर उस विक्की को जाकर बोल कि मैगी उसे बुला रही है और तू ये चकलेट का बोटकुल जोरो गया जा, मज़ा आएगा देख ले न विक्की, आज तेरे में अच्छा से चंपी करूँगा जीजू, मुझे आशिरवात हो जीजू कि मैं आपके नमक का कर जदा कर सकूँ गेर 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 आरे जीजू, इसकी कासर है तुम्ही तो मेरे अपने हो आपके क्या गेर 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 अभे तो रोग नमर लंगया अरे अरा भया, इस रूट की सभी लाने पैस्ते तुम्हे बात कौँ करो तेल गिडाता है, मुझे गिडाता है मैंने तो लक्षमान के लिए तेल किरा था तुम देखके नहीं चल सकते तो मुझे बोलना चाहिए न और एक इंकमिक दोले तो यह जोगों से मेरे मेरलाइन का लेक्षन दूड़ जाएगा मेरलाइन का लेक्षन चो तेरा तो ट्रावारी टूड़ गिया अच्चा सबग सिखाया सबग सिखाया? क्या ये तेरा प्लान था? मेरा प्लेंट? सालेम, मैंने तेरा क्या भी गाड़ा था? तुमेरी धटी पस्नी तोड़ी थे? साल, सर्ना, भोल! भॉल, सब्सक्तम नहीं होता क्या? अंचे! डात में कीड़े क्या? यह क्या बच्पना है? तेल गिराना, केले के छिलके फेगना, इनकी तरह में इतना भॉंदू नहीं हो, जो ऐसे गिर जाओंगा इसकी तो? प्लीज ठिंक डिफरेंट शादी की सारी तायारियां ठीक से चल रही है, न? उम्मीट से बहतर चल रही है बाब जी उन्होंने जो कुछ भी कहा वो सच था वो वाके में लंडन जाने की सोच रहे हैं और अगर ऐसा हुआ, तो वो दोन भाई कभी भी नहीं मिल पाएंगे अगर उन्हें कोई समझा सकता है, रोख सकता है, तो वो आप है, बाबुजी एक्स्क्यूज मी पराबर देंगे, नमस्ते, रुक रुक, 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 रुक यह मैंड केम कंपनी का उनर यहां क्या कर रहे है, पर दूली के बाप को तो यहीं होना चाहिए तो भी ना हाई वाट लग गई, अब क्या करूँ मैगी उस लड़के से प्यार करती है, यह कितना बस्तमीज लड़का है तुम जानते हो ना मैं तो जानता हूँ, लेकिन मैगी नहीं जानती ना, उसी को तो समझा रहा है यह बात नहीं है, रिलाक्स चार दिन की बात है, चार दिन बाद वो खुद यहां से चला जाएगा, मुझे अपने प्लैन पर पूरा भरोसा है तुम और यहां? तुम यहां पर कैसे? जीजू, यह है मेरा बॉइफ्रेंट विकी, हम दो महिने पहले मिले, और सबसे अच्छी बात तो यह है कि हम एज जैसे हैं तुम से मिलकर खुशी हुआ है, अच्छे दिखते हो, लेकिन मुझे से कम, यह प्रिया है, आज यह इनिया साही है हाई प्रिया अब्लाँ अब्लाँ तुम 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 कुंग्राचुलेशन्स मैं मैगी से मिलकर आई वो बिल्कुल तुमारी तरह है तुम दोनों मेड़ फुर एच आदर हो तुम दोनों मेड़ फुर एच आदर हो तुम रोकर अपनी दुख भरी कानी अपने अंकल को सुना देती तो मेरा तो बेंड ही बच जाता देखो अगर रोने से समस्या हल होती तो जिंदगी कितनी आसान होती पर असा होता नहीं है राइट बस इसी लिए हाँ वो दो सही है बट यूनो सम्थिंग तुम्हें यहां देखकर मैंने इस शर्त को जीतने की सारी उमीदें खोदी थी तुमने शर्त लगाई है देखा तुम भी टैंस हो गई ना नहीं नहीं मैं तो कुछ और सोच रही थी अगर तुम उनसे दूर भागते रहे तो उनके करीब कैसे होगे और उनका दिल कैसे जीतोगे तो मैं क्या करूँ इस घर का हर सदर से आइटम एक आइटम सब में कुछ न कुछ स्पेशल होता है और तुम तो कुछ ज्यादा ही स्पेशल हो तुम सब का दिल जीत लोगे तैंक यू सो मज़ गुलाबु ओनु आम रेली सॉरी अरे मैं बोल रहा हूं ना ऐसा कैसे हो सकता है बोल उसको बोल नहीं बोल उसको करना ही पड़ेगा अरे यह क्या है मैंने इन सब की खुशी के लिए इतना सारा इंतजाम किया है यह रोश्णी यह सब लेकिन ये तो सिर्फ लैपटाउप और सेल फोन पर बिजी है इन सब को काम का प्रेशर है बाबु जी क्या हाथ काम करते हैं इस modern technology से मुझे खुश होना चाहिए या लोगों के बीच जो दूरियां आ गए हैं उसे देखकर दुखी होना चाहिए और सुस्की बात है क्या है लड़कों के सामने पॉपट गया है हुआ आ हुआ ऑँआ खालया फर्ट लड़कों के सामने पॉपट गया है वालती से हो गया आंकल उसने जान बुच्छ करके आई इस मापकरती छे थीख है ठीक है ठीक है प्रिया, बाप रे बाप प्रिया, तुम यहां क्या कर रहे हो यार? तुम्हें पता है ज्ट क्या हुआ? तुम्हें मैगी के डैड की शकल देखनी चाहिए थी मुझे तो उन पर तरह सारा थी आइधिंक यह शर्त तो मैं जीत करी रहूंगा अगर तुम एक दिन पहले आगे होती है तो अब तक तुम्हें शर्त जीत चुगा होता पर एक बात साबित होगी अगर तुम मेरे साथ होना तो मैं अपनी जिंदेगी में कभी नहीं हारूँगा मुझे प्रॉमिस करो कि तुम हमेशा मेरे साथ रहोगी कमान प्रिया कमान प्रॉमिस मी तुम मुझे छोड़कर कभी नहीं जाओगी प्रॉमिस मी प्रॉमिस मी सब तुम्हें अंदर बुला रहे हैं सारी प्रिया कम आइब जस्काम प्रिया मैं अभी आता हूं गुड़ वेरी गुड़ मुझे यही तो चाहिए था कि तुम इनके करीब जा सको इनके बीच रह सको और वो तुम्हारा असली चेरा देखें तुम जीत नहीं पारें आपके लिए जीत एक महमान की तरह है जो कभी-कभी आते हैं और मेरे लिए उस दोस्त की तरह है जो हमेश अच्छा मेरे साथ रहते अब ये दिलवाला दुन्हानिया लेकर ही जाएगा पॉल दे बेस्ट यू टू मैं मैं जीत गया मैं मैं जीते हो बलकी टॉस अगया हो जब भी मैं टॉस हारता हूं जीत जाता हूं यह क्या बकवाश्क्ण गया नहीं समझोगे एक गेम प्लान है देखो, वो हम सभी का दुश्मन है, इस मैच के बाद उसे यहां रहना नहीं चाहिए, इस लीग डासे प्लैन बनाया है, हमारे सारे बॉल्स, स्टंप्स पर लहीं, उसके सिर पर लगने चाहिए, और कैप्टन होने के नाते, यह मेरे ओर्डर्स है, सौरी, अगर हम हारेंगे तो इसकी वज़ा से, चोर रहे, तू बड़ा तेंडूल कर है ना, यह टाइम आपस में लडने का नहीं है, बलकि मिलकर दुश्मन को हराने का है, इस नोट गेम, इस इस वार, विकी, मेरे मामा ने मुझसे पचास हजार की बेट लगाई है, यह मैच हमें किसी भी हालत में जीतना ए अगयरे तुमारे अंखल का प्लान है, तो मैं ज़रूर जेत कर दिखाई हांगा, अल्डी बेस्ट, G थेक्क यू यू गुरुजी उननीस चोके बचा चुके हो बड़े हिम्मत वाले हो उननीस नहीं है बीच चोके है ठीक से गिन लें किस वाएं देखो हर भार यही बीच में क्यों आते हैं? हर भार मुझे ही निशना क्यों बनाता है कमान लक्षमान कैच कर चैच कर तुम दोनों मिलकर मेरी बजवाद होगे अच्छा खाजा के लिए वक्त आगया है आप दोनों को कमाल दिखाना है इसे बैट भी तु पकने नहीं आता है तो आप सिखा दीजिए ना इसको जाकर बोल पहले गिली डेंडा खेले वाई तू चले जब के कुमान एक रहन एक रहन एक रहन आउट यू तुमका बोल टिखाए देटा है ये येस दादा अब आपको ही खिलना पड़ेगा उसके साथ कौन खिलेगा मामा कम से कम आप तो जाए मैं जाओ इन दोनों से किसी एक उंगली को पकड़ो पर क्यों पकड़ो ना अगर इस उंगली को पकड़ा होता तो मैं पक्कास काम पोड़ा आता तो फिर आप क्या होड़ाने वाले हों और कित्ती दूर जाओंगे आइडिया उड़ा उससे पहले में उड़ा देता हो आ हाई है हाई हाब आ हाए आउट याए आउट याँ चार वालतीं डान जीतने के लिए जित बोरे, जित बोरे, मैं उसके साथ नहीं खेलना चाता हूँ, तुम्ही हो, खेलना ही पड़ेगा, ठीक है, जाता हूँ, और कोई चारा नहीं है, दोनों एक दूसरे से ठीक से बात नहीं करते, क्या खाग खेलेंगे? नहीं, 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 रुख जाब, ओके, ओके, बॉल उसके हाथ में धाना, सुरी ही है, जरा सुनना, लास्ट बॉल, जीतने के लिए तीन रण चाहिए, ठीक कारी एकूर, ठीक के है, जरा आगा है, बिएख रगको क्या रखे रगको क्या खाखे, मौन गोन छोटेज बागो! तfireेज बागो! तहरु ओनाओ… हम्... ठापन! जटेव देघयो! अग़ान! बागो! बागो?! ठापनॵी लुटाँ! रहाा? बागो! भागो! भागो! विक्की, बॉल पकडो! बस बाग गए! भागो! भागो! चप्ड़ो! भागो! क्पषके! पिक्किन विवड़ो! भागो! भागो! पुपषके! लिकी, समझ में नहीं आता कि इन शब्दों में तुम्हारे शुक्रिया आदा करो, दादा जी? हमारा आंकार हमें माफी मागने से रोकता है और रिष्टों को तोड़ देता है अगर आंकार को भूल कर हमें एक कदम भी आगे बढ़ाते हैं तो समझ में आता है कि हमारे बीच रिष्टे कितनी आसानी से जुड़ सकते हैं आज मेरा सपना सच हो गया अगर तुम कोई फंक्शन किसी की खुशी और गम बांटने के लिए अटेंड करते हो तो सब तुम पर भरोसा करने लगेंगे यहां इतने लोग आये हैं लेकिन सब सिर्फ दिखावे के लिए सब धोंग है किसी को कोई फर्क नहीं परता सब अपने अपने रास्ते पर चलना चाहते हैं इसी लिए मैंने सारे डिश्तेदारों को यहां पर बुलाया कुछ लोगों ने बहाने बनाने की कोशिश की लेकिन मैंने एक न सुनी हलागे यह तैयारियां मैंने की पर मेरे इस प्लैन को अंजाम तुमने दिया बेटा मैंने कुछ नहीं किया लादा जी यही तो तुमारी सब कुछ करके भी कहते हूं कुछ नहीं किया हुआ मैंने तुमसे कहा था ना तुम्हें कोई नापसंद नहीं कर सकता तुम बहुत स्पेशल हो मुझे आपसे कुछ बात करनी है पर मुझे तुमसे बात नहीं करनी है जाओ यह से तुमने देखा असलाम भाईया ने कमाल कर दिया उनहीं के वज़े से जीते हम यह मैच सार्फ एक मिनट अडे मेरा पीछा छोड़ो वार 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 एटू बैटू विदरला वार वार वज़ विए तुमाल करनी है अई सार्फ सर, हर्चाएए! सर, हर्चाएए! हर्चाएए, सर! हर्चाएए! यार! हर्चाएए! मर गए! उनकी तबित कैसी है? वो ठीक है, लेकिन ठरे रेस्ट की ज़रूरत है. शुक्रिया. यूर्वलकम. मैंने पहले ही कहा था, पर तुमने मेरी एक ना सुनी. अब देखा नतीजा, संगीत फंक्शन में उसने मुझे गिरा दिया, क्रिकेट मैच में मुझे बॉल से मारा, अब यह, वो मैकी के लिए सही लड़का नहीं है, भगा हूँ से यहां से. अगर वो एक सेकेंड भी यहां रहा ना, तो मैं कुछ न कुछ कर जाऊंगा, पता नहीं क्या, लेकिन मैं… तुम यहां क्यों आया हो, मुझे जान से मरने के लिए? I'm really sorry, सब, यह… Sorry? Idiot! अगर भगवान मुझे एक खुन की माफी दे दे, तो मैं कंद लेकर अभी किया भी तुझे शूट कर दूँगा! यह तो गलत बात है, आप उसे कुछ बोलने का मौका तो दीजे, अंकर! Shut up! पर आप उसकी बात सुनते क्यों रही? I said shut up! मैं तुम्हारा बाप नहीं हो, जो तुम्हारे नकरे सहलूंगा… बहुत हुआ… चलो… अब चलो… अब… एक मिनट मैं आया… पर किस लिए? तुम जो, मैं अभी आया… तुम्हारी मर्जी… I'm really sorry sir… आपके साथ अब तक जो कुछ हुआ… आपको लगता है कि उसका जिम्मेदार मैं ही हूँ… लेकिन यह सब सिर्फ एक गलत फैमी है… आपने कहा… अगर भगवान आपको मौका दे तो आप मुझे मार देंगे… अगर वही भगवान मुझे एक मौका दे… तो मैं उनसे आपको ठीक करने के दुआ करूँगा… हो सके तो मुझे माफ कीजीगा… क्या उसने तुम्हें माफ किया? मजा आया होगा ना उसके पेर पढ़के… मैगी… वो कुत्तों की तरह मुझे भॉक रहा था… और उसे मारने की बजाए तुम उसे माफिय मांग रहे थे… अरे मैगी… अब तुम्हें क्या हो गया? देखो… अंदर कितने खुश है सब लोग… अपनी खुशी के लिए दूसरों को दुखी करना ठीक है गया… यू नों वरिया… मैं जो हूँ यहाँ… आयल टेक गया… तुम बतल गए हो… वाट? यू चेंजड… तुम्ही स्वीट्स पसंद नहीं है… तो भी तुमने संगीत में स्वीट्स खाए… तुम्हें हारना पसंद नहीं है… फिर भी तुम जान बूच कर मैच हार गए… बिना गल्ती के सौरी नहीं बोलते हो… लेकिन आज वो भी कह दिया… ये तुम नहीं हो, विकी… इस नौट यू… मुझे एक बात बताओ… अगर हमारी सोच, विचार और पसंद सब कुछ एक जैसा है… तो जब मैं इतने गुस्से में हूँ, तो तुम इतने शान कैसे रह सकते हो… क्यूंकि तुम इन लोगों के बीच बदल गए हो… अरे भाईया, सब काम हो गया… आजाओ… इतनी सारी पैकिंग मैं अकेली नहीं कर सकती… मुझे फ्लाइट के लिए लेट भी हो रहा है… कम, help me… अरे, तुमसे कहना भूली गई… सुनो… हानीमून के लिए इंडिया ही आना… भावना को ताज महल बहुत पसंद है… मैं उसे ले जाओंगी… बहुत हुआ… स्टॉप इट… तुम ने विक्की और मैगी के प्यार को काम्याब बनाया… उनके जगडे को सुलजाया… और बचानक जाने का फ्लैन… यह सब क्या है? प्यार में किसी को खोने का ऐसास कैसा होता है मुझे पता है… मैं नहीं चाहते कि विक्की अपने प्यार को खो दे… इस बात की खुशी है कि वो अपनी मन्जल के करीब है… लेकिन दुख भी हो रहा है कि उससे दूर जा रही हूं… अगर उसने मेरी आँखों में आसू देख लिए तो उसे अपने किये पर पच्टावा होगा… इसलिए मैं जद्धी जल्दी हो सके जा रही हूं… प्लीज मुझे मुझे मत रुक ना… विक्ये के शर्च जीतने तक वो चाता है तुम यही रहो… उसे बेना बताये तुम चली जाओगी… जानते हो भी यह उसने सब कुछ गिरा दिया… अब तक कहां थी तुम… प्रिया इंडिया जा रहे है ना… उसकी पैकिंग करा रहे थी… अभी निकली है वो… प्रिया रुको। तुमने यो अचानात जाने का फैसला कर लिया है। मेरा कामिया खत्म हो जुका है। क्या खत्म हो चुका है। कुछ दिन और रुक जाू। मुझे जाना होगा। सुनो प्रिया, तुम यहां से नहीं जाओ। अगर मैं वो करूँ जो मुझे अच्छा लगता है तो तुम्हें खुशी होगी नौ। हुशी कि फ्wieम将 धा में होगी जॹशी नुक की नुक एरी कि की नूब। कि यहाद है जब मेर टोड़्स ने विखी यादय जब मेरी वृasy पर तूम्हेरे साथ थे हो गई हो ना स्मार्ट चलो अब केक काटते हैं जूटा हो गया कोई बात नहीं तब तक तो हमारी मंगनी भी हो चुकी होगी तुम नहीं जानते कि इस रिष्टे से मुझे कितनी खुशी होगी जब मैंने पता लगाया कि ऐसी कौन सी चीज़ा जो तुम्हें खुश कर सकती है तो तुम्हारे बारे में खास चीज पता चली इस पूरी दुन्या में जानते हो तुम सबसे ज्यादा किस से प्यार करते हो अपने आप से फिर मुझे एक आइडिया आया तुम्हारे लिए खुद को बदल दिया तो तुम जितना खुद के साथ खुश रहते हो उतना ही मेरे साथ रहोगे इसलिए मैंने आज से तै कर लि स्कूल और डांस छोड़कर उन्हें लगा मुझे खुशी कैसे मिल सकती है उन्हें ये नहीं पता कि वो सब मेरी पुरानी दुनिया थी अब तुम हो मेरी नई दुनिया सच में विकी I really love you Love you a lot अगर पूछोगे कितना तो जवाब नहीं दे पाऊंगी अगर पूछोगे कैसे तो दिखाने ही पाऊंगी लेकिन जब तक मेरे दिल में धड़कन है मैं तुम से प्यार करती रहोंगी Love you, Vicky Love you forever Happy birthday, Vicky Thank you Thank you Come, Vicky, come मुझे लगा था तुम मेहमान हो लेकिन तुम तो हमारे दामाद निकले अभी-अभी मुझे तुमारी शर्त के बारे में पता चला अब सिर्फ दो नहीं, यहां सब तुमारे फैसले को सही मानते है They are right, Vicky तुम ने ये सावित कर दिया कि विश्वास तजर्वे से बड़ा होता है हो सकता है, मैं ये शर्त हार गया हूँ लेकिन ये एक बाप की जीत है अब मुझे अपने बेटी की भविशी की जरा भी चिंता नहीं है Sorry, young man, मैंने तुमें दुख पहुचा है नहीं सर, मैंने आपको बहुत दुख पहुचा है मेरे लिए लाइफ में जीतना ही सब कुछ था इसलिए अपने करियर में भी मैं जीतता चला गया खुद को सही साबित करने के लिए मैंने आपका चैलेंज भी स्विकार किया लेकिन जब जब मैंने जीतने की कोशिश की तो मुझे यह एहसास हुआ कि जिन्दगी में जीतने के असली माइने क्या होते है मुझे पता है नहीं चला मैं कब बदल गया जब तक मुझे यह एहसास मैगी ने नहीं दिला है समझ नहीं पारा था कि ये सही है या गलत मुझे याद है आप सब के चहरों पर वो खुशी जब इन दोनों में सुला हुई थी फिर मुझे अपने पिता जी की बात याद आए सिर्फ खुद के बारे में सोचोगे तो थोड़ी सी खुशी मिलेगी पर अगर सब के लिए सोचोगे तो तुमारी खुशी का ठिकाना नहीं रहेगा ये बात जाने बगएर मैं सालों तक अपने पिता को दुखी करता रहा वो मुझे सेहन करते रहे पर मुझे दूर कभी नहीं हुए पिता जी जो ठेहरे पियार का दूसरा नाम कुर्बानी होती है सर ये बात मुझे नहीं पता थी और इसलिए सर प्रिया को दुख देदा रहा प्रिया मुझसे प्यार करती है इतना प्यार कि वो मेरे लिए अपनी सारी दुनिया छोड़ने के लिए दयार है मेरे लिए वो हमेशा हार्ती रही और मैं उसे अपनी चीट समझता रहा ऐसी लड़की को मैंने छोड़ दिया ये बोलकर कि वो मेरे लायक नहीं हमारी सोच नहीं मिलती लेकिन आज चप्रिया मुझे छोड़ कर जा रही है मुझे महसूस हो रहा है कि उस दिन मैंने उसे कितना दुख पहुचा है मैं सौचता था कि प्यार में खुद की खुशी ही ज़रूरी है पर प्यार तो खुद को दूसरे के लिए बदलने का नाम है मैं सौचता था अच्ज़स्मेंट कमज़ोरी की निशानी है लेकिन प्यार में एजस्मेंन नहीं किया तो आपने क्या किया मुझे लगता था कि शादी दो पफिक लोगों के बीच होनी चाही पर अब जाके पता चला कि शादी ही दो लोगों को एक दूसरे के लिए पफिक बनाती है आपने कहा था कि मैं लोगों को खुशी और गम में साथ रहने की प्रिणा देता हूँ और मुझे लगता है कि वो उस उमीद को खो बैठेंगे, वो भी मेरी वज़ा से दादा जी मैंने जिंदिगी में अपनी खुशी के अलावा किसी की परवा नहीं की जब मैं अपनी मर्जी का मालिक था, यगीन कीजे मैं बहुत खुश था, लेकिन मेरे आसपास के लोग नहीं पर अब ऐसा नहीं होगा, आज मुझे असलिक खुशी का हिसास होगा है, जो आप लोगों की खुशी के साथ चुड़िये शादी का मतलब है जिन्दगी के एक नई शिरुआत, और सही मानों में शादी तभी काम्याब होती है जब दो दिल एक हो जाए पूरी जिन्दगी खुशी-खुशी बिताने के लिए कुछ पलों का गम सहना ही पड़ता है आप बिलकुल सही कह रहे हैं दादा जी तुम्हारे साथ मेरी जिन्दगी के सबसे खुबसूरत पल बीते हैं विकी अगर मैं तुमसे नहीं मिलती तो मुझमें कोई बदलाव नहीं आता दो लोगों की पसंद मिलने को मैं प्यार समझती थी पर प्यार में जरूरी होता है दो दिलों का मिलना हमें एक दूसरे के लिए नहीं बने हैं विकी पर फिर भी मैं खुश हूँ सीरिसली मैं बहुत खुश हूँ जानते हो क्या आज तक इस पूरी दुनिया में मैं बिलकुल अकेली थी तुम्हारी वजर से अब ये सब मेरी दुनिया है तो लाइफ से अब कोई शिकायत नहीं और इस सब की वज़ा सिर्फ तुम हूँ थैंक्स अलोट विकी शुक्रिया डाड़ी मैंने आपको कितनी बार दुख पहुँचाया है ना मैं दुखी नहीं बलकि बहुत कुछ हूँ हूँ है थैंक्यों विकी ये सब तुम्हारा कमाल है तुम हमें दुखी करके नहीं जा रहा हूँ हम सब को तुमने मिलाया हमारे रिष्टे को मजबूत किया सच कहूं तो तुमने प्यार का असली मतलब समझाया है विकी जो प्यार हमें एक दूसरे के करीब लाया है अब हमें उसी प्यार के साथ रहना है गुमने थके एक और विक करीड़ दुमने प्यार के साथ प्यार के कर दो है क्या हुआ उसको सबक सिखाते हैं मौडरन ड्रेस नहीं पहनती बेटा तुवारा वर्स नहीं चल रहा है क्या है आप सबस पेशावल से और नहीं तो क्या मजा करना सिर्फ तुमें नहीं हमें भी आता है जिन्दगी में कामियाभी पाने के लिए खूब मेहनत करो, कोई कॉम्परमाइज मत करो तभी सफलता मिले लेकिन रिष्टों के मामने में दूसरों से हारने में भी जीत है क्योंकि बदले में हमें भी उनका प्यार मिलता है यही मैंने सिखा है मैं हूँ विकी और यह है मेरी कहाने कुम्परमाइज करें